तो अगर आपकी pen drive में कुछ ऐसा data जिससे आप नहीं चाहते को कोई उसे देख ले तो आप उस पे password लगा सकते हैं तो मैं आपको एक ऐसा त्रिक्का बताऊंगा जिसके जरिया बिना PC के अपने mobile के जरिये pen drive पर password लगा सकते हैं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं mobile के साथ यहां पर pen drive connected कर लेता हна जैसे कि हम सबको पति होगा pen drive connect करने के लिए आ में OTG की जरूरत पढ़ती है तो सबसे पहले में फेंड़ाब को OTG का सथ connect कर लेता हूं और यहां पर इसे mobile के साथ connect कर लेता हूं तो आप यहां पर देख सकते हैं मोबाइल में pen drive connect हो चुकी है अगर pen drive लगाने के बाद आपके mobile में pen drive connect नहीं हो रही है तो आपको mobile की setting में जाकर search करना है otg तो mobile में otg की setting आएगी आपको उस setting को enable कर देना है ठीक है तो आपके mobile के साथ pen drive connect हो जाएगी इसके बाद आपको file manager में आ जाना है तो यहां पर आप USB storage पर click करेंगे तो यहां पर आप pen drive के सबी data को देख सकते हैं तो देख सकते हैं मेरे पास यहां पर कुछ mobile series पड़ी होई है तो अभी जैसे मैं इनको log करूँगा तो यहां पर pen drive में कुछ भी सो नहीं होने वाला बिना password के यह data कोई भी access नहीं कर पाएगा तो pen drive पर password लगाने के लिए आपको एक छोट ऐसा application install करना होगा तो उसके लिए आपको प्लेश्टोर पर आ जाना है यहां पर आपको search करना है otg locate तो आपके समने यह application आ जाएगा तो इस application को आपको install कर लेने तो मैंने पहले से install के होए तो direct में यहां पर open कर लेता हूँ तो यहां पर आपके समने कुछ इस परकार की screen आ जाएगी तो यहां पर आपको permission को allow करके यहां पर ओके क्लिक कर देने ठीक है तो इसके बाद आपके समने application कुछ इस परकार से open वो जाएगा तो यहां पर आप देख सकते हैं आप से यहां पर six digit का बिन सैट करने के लिए बोल जा रहे हैं तो पैंडराइव पर पासवड लगाने से पहले एक और बार में आपको बार दाटा दिखाना चाँगा तो देख सकते हैं यहां पर पैंडराइव का यहांप पर सो कर रहा है ठीक है तो अब set को देखके यहां पर skip कर देना है तो जैसी आपके सामने यह स्क्रीन आ जाए तो आप समझ जाए कि आपकी pen drive पर log set हो चुक है मैं आपको दिखाना चाहूंगा तो मैं यहां पर file manager open कर लेता हूं यहां पर pen drive के folder में चलता हूं तो आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर कोई भी folder यहां पर so ने कर रहा है लेकिन जैसी मैं यहां पर वह password यहां पर enter करके यहां पर unlock पर क्लिक करता हूं यहां पर एक चोटी सी add के add को देखके मैंने यहां पर skip किया अब मैंने यहां पर file manager open किया तो अब आप यहां पर देख सकते हैं वह सभी folder यहां पर दुबारा से आ चोगे हैं ठीक है तो अब आप बोलेंगे तो खुदी के mobile में करके दिखा रहा है कोई बातने में आपको यहां पर इसे और advanced तरीके से यूज़ करके दिखा देता हूं तो मैंने यहां पर दुबारा से pen drive को निकाल लेता हूं और दूसरे mobile में इस pen drive को मैं यहां पर लग लिखा हूँ सो कर रहा है डैट्स मिंस कि अगर pen drive पे लोक लगाओ तो pen drive को किसी भी mobile में laptop में PC में लगा लेना pen drive का कोई डाटा वहां पर सो नहीं होने वाला जब तक आप pen drive को unlock ने कलेते तो pen drive को unlock करने के लिए आपको mobile में उसी application को एक बार install करना होगा उसके बाद आप application pen drive को open कीजेगा वहाँ पर आपके समने password एंटर करने के लिए बोला जाएगा तो आपने उस pen drive पर जो भी password लगाया होगा वह पास्वड़ आपको यहां पर enter करना होगा enter करने के बाद आप यहां पर unlock पर click करेंगे एक add आपके समने आ सकती है add को देखने के बाद को यहां प pen drive पर लोग लगा सकते हैं लेकिन याद रखना अगर pen drive का password बूल गए तो आपको अपना data बूल नहोंगा तो password ऐसा लगाना जो आपके याद रहे